Welcome Apple House Kitchen. अस्सलाम वालेकुम आज मैं आपसे रेसिपी share karungi green chilli dahi fish fry. चलिए इसकी शुरुआत करेंगे। ये है भुना हुआ करी पत्ती और ज़ीरा पाउडर। मैंने इसे तवे पर भूनकर इसका पाउडर बना लिया है। जिंजर गार्लिक पेस्ट लेंगे। ये हाफ़ किलो मच्छी है। मैंने मच्छी को नमक लगाकर एक से तीन बार पानी में अच्छे से वॉश कर लिया है।
अब हम एक बाउल लेंगे। बाउल में फोर टेबलस्पून दही डालेंगे और one tablespoon green chilli paste डालेंगे। उसके बाद भुना हुआ करी पत्ती और जीरा पाउडर डाल देंगे। जिंजर पेस्ट डालेंगे। वन टेबलस्पून गरम मसाला डालेंगे हाफ़ टेबलस्पून। धनिया पाउडर डालेंगे वन टेबलस्पून। नमक डालेंगे स्वाद के अनुसार। हल्दी पाउडर डालेंगे चुटकी भर। इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। अब हम मिक्स किया हुआ मसाला डाल देंगे। पूरा डालेंगे। हाथ से या चम्मच से इसे स्प्रेड करेंगे।
दोनों तरफ़ भी मसाले को अच्छे से स्प्रेड करेंगे। अब हम इसे एक घंटे के लिए फ्रिज में रख देंगे।
आज हम कच्ची घानी सरसों का ऑयल इस्तेमाल करेंगे। मैंने गैस को ऑन कर लिया है और पैन भी रख दिया है। अब हम सरसों का ऑयल डालेंगे। चलिए, तेल गरम हो चुका है, तवे पर फिश को डाल देंगे। बचा हुआ मसाला साइड पर रख देंगे, इसे बाद में इस्तेमाल करेंगे। गैस को लो फ्लेम ही रखेंगे। आराम से इसे पलटेंगे। बचा हुआ मसाले में रेड चिल्ली पाउडर डालेंगे, हाफ टेबल स्पून। अच्छे से मिक्स करेंगे। टू टेबलस्पून सफ़ेद तिल डालेंगे। अच्छे से मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद वन साइड, एक ही साइड मसाले को लगा देंगे। हमें दोनों साइड नहीं लगाना है, सिर्फ एक साइड ही लगाना है।
अब इसे पलटेंगे। देखिए हमारा फिश का रंग कितना अच्छा आया है। एक मिनट के बाद मैंने फिर से पलट दिया है। चलिए हमारा green chilli dahi fish fry बन चुका है। अब इसे एक सर्विंग प्लेट में निकाल देंगे। अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, साथ में बेल बटन को प्रेस कीजिए।